हेलो बच्चों, welcome back to this lecture. और इस लेक्चर में हम कंटिन्यू करेंगे एग्जांपल्स के साथ। हम मैग्नेटिक फील्ड की बात कर रहे थे, जहाँ पे हम करंट कैरिंग लूप के कारण मैग्नेटिक फील्ड सेंटर में कितनी होती है और उसके फॉर्मूलेस की जानकारी ले रहे थे। तो आज के लेक्चर में हम उसके एग्जाम्पल्स देखेंगे। तो पहला एग्जाम्पल ये था, two concentric circular coils of ten turns are shown in the figure which is in the same plane. उनकी रेडियस यहाँ पे गिवन है ट्वेंटी एंड फोर्टी सेंटीमीटर। सो अंदर और ये बाहर की जो वायर है सर्कुलर लूप है, उनकी रेडियस ट्वेंटी एंड फोर्टी गिवन है। टेन नंबर ऑफ टर्न्स है एक दूसरे के ऊपर, टेन नंबर ऑफ ऐसे वाउंड किए गए हैं। इनके अंदर से रिस्पेक्टिवली पॉइंट टू और पॉइंट थ्री एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है अपोजिट डायरेक्शन में। तो एक को हमने क्लॉकवाइज, एक को हमने एंटी क्लॉकवाइज मान के चला। और सेंटर ओ पे मैग्नेटिक फील्ड कितनी फॉर्म होगी ये पूछा है, ठीक है। ओके, वेबर पर मीटर स्क्वायर के टर्म में, मतलब वेबर पर मीटर स्क्वायर ही टेस्ला होता है, वो कंफ्यूज करने के लिए लिखा है। उसे छोड़ो, मैं बाद में डील करते हैं उसे, पहले हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे वो देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने देखा मैग्नेटिक फील्ड सेंटर पे निकालनी है because of this two wire. तो मान लेते because of this inside wire magnetic field is B one, because of this wire magnetic field is B two, ठीक है। तो मुझे फॉर्मूला बताओ magnetic field due to circular coil. बच्चों फॉर्मूला बताओ magnetic field due to circular coil का क्या फॉर्मूला है?
Mu naught I by two R.
Yes, सो हमारे पास mu naught I upon two R ये फॉर्मूला है। वेरी गुड, सर्कुलर कॉइल के कारण यहाँ पे उसको एन नंबर ऑफ टर्न्स है तो इसको एन से मल्टीप्लाई कर देंगे, बस इतना ही मॉडिफिकेशन इसके अंदर होगा। कितने नंबर ऑफ टर्न्स है? टेन। तो बी वन और बी टू के लिए हम हमारे पास फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला हम लगा देंगे, ठीक है। फॉर्मूला तो हमने सिलेक्ट कर लिया, चेक। दूसरी बात हमें इसके डायरेक्शन की बात करनी है कि मैग्नेटिक फील्ड बी वन किस दिशा में फ्लो होगी। मैग्नेटिक फील्ड बी वन किस डायरेक्शन में है एट सेंटर ओ। तो take your right hand, curl your fingers along the direction of current, ठीक है, and see your stretch outward thumb which is which should be in downward direction. Check करो, curl your fingers. So curl your fingers along the magnetic field. If you are not getting, let me show, ठीक है। So magnetic field B one will be inside. Inside मतलब कौन सा सिंबल दोगे? आई जे के, के कौन सा, कौन सा होगा, माइनस के या प्लस के? बी वन के लिए माइनस के कैप और बी टू के लिए प्लस के कैप, ठीक है। तो सभी चीजें रेडी होगी अभी, अभी वहां पे पुट कर देते हैं बस, ठीक है, सभी वैल्यूज वहां पे पुट कर देते हैं। सो बी वन को क्या लिखोगे? बी वन और बी टू के अंदर से क्या कॉमन आ जाएगा? Mu naught N divided by two, ये कॉमन आ जाएगा। अंदर क्या रहेगा?
I one divided by R one plus I two divided by R two, ठीक है। और यहाँ पे इनका डायरेक्शन कैसा होगा, डायरेक्शन भी लिख लेते हैं। एक है डॉट, ये सिंपली मैं इसको इतनी जंप करना ठीक नहीं रहेगा, स्टेप बाय स्टेप ही लिख के देता हूँ। तो this is mu naught I one N divided by two R one. इसका डायरेक्शन क्या है बी वन का, माइनस के कैप प्लस बी टू क्या है, it's a mu naught I two N divided by two R two, that is plus K cap, ठीक है। चलो तो ये हो गया, ये सभी चीज़ें हमें समझ में आई। वैल्यूज हम पुट कर लेंगे फाइनली, हमें ये क्या मिलेगा, म्यू नॉट की वैल्यू पुट करने की ज़रूरत नहीं क्योंकि उसके टर्म में हमें आंसर पूछा है। ओके, सो क्या कॉमन है वो कॉमन हम ले लेते हैं and then we will see कि क्या करेंगे। अब इन इसको सीधा सीधा सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं कि हमने देखा हाँ माइनस के है प्लस के, तो इनको सीधा सीधा हम सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे सिर्फ मैग्नीट्यूड ही पूछा है, so we can directly subtract them. क्या क्या कॉमन है वो मैं ले लेता हूँ। एन कॉमन है, म्यू नॉट कॉमन है और डिवाइडेड बाय टू कॉमन है। अंदर क्या होगा, I one divided by R one minus sign के साथ plus I two divided by R two. Values put कर देंगे। एन की वैल्यू कितनी है टेन, न्यू, म्यू नॉट की वैल्यू को पुट करना नहीं है, divided by two minus current I one कितना है पॉइंट टू डिवाइडेड बाय उसकी रेडियस कितनी है ट्वेंटी सेंटीमीटर मतलब point two metre plus I two की वैल्यू कितनी है बच्चों, यहाँ पे देख सकते हो which is point three, यहाँ पे हमने पॉइंट थ्री सब्सटीट्यूट किया और उसकी रेडियस कितनी है चालीस सेंटीमीटर मतलब पॉइंट फोर, ठीक है। You solve this, answer should come out to be five by four mu naught which is option D. तो this is the net magnetic field, हम इस तरीके से कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। देख लो, किसी को कुछ पूछना है तो पूछ लो। इस क्वेश्चन में ऑलरेडी तुम्हें डायरेक्शन दिए हैं, इस कॉइल का मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन इधर है, ये जो इस एक्स वाई प्लेन में जो कॉइल है उसका मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन ऊपर है। तो चेक कर लो कि ये मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन तुम लोगों को आते हैं या नहीं, और फिर नेट मैग्नेटिक फील्ड कितनी होगी वो बताओ। रेशो पूछा है ना हमें, magnetic field at the center, find the ratio of magnetic field due to one coil and the resultant magnetic field by the both the coils.
चलो तब तक मुझे अटेंडेंस दे दो बच्चों, तो कितने बच्चे एक्टिव हैं और कितने बच्चे पैसिव हैं यह हमें पता चलेगा, ठीक है। दर्शन, ओके, दर्शन प्रेजेंट है, है। साक्षी, दोनों साक्षी, आ, ईशा, मयूर, ईश्वरी, गौरांग, पूर्वा welcome, अभिषेक, अपूर्वा, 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 हम्म, एक्टिव नहीं है। आकांक्षा, अथर्व, आयुष, देवयानी, कौस्तुभ, कौस्तुभ एक्टिव नहीं है ये तो। निशिगंधा, रेणुका, साधिका, समीक्षा। तो तीन लोग अभी तक फाउंड आउट हुए हैं कि जो एक्टिव नहीं है। श्लोक, सोहम, सोहम, चार लोग। तेजस, वेदश्री, यश, ओके, चल good. Now coming back to the topic and let's see कि इस क्वेश्चन को कैसे हैंडल करना। किसी का आया है, किसी कोई बोल रहा था, अभी मेरा ध्यान नहीं था तब। ऑप्शन ए के साथ जाना चाहोगे, वन इज टू रूट, ठीक है। चलो और एक क्वेश्चन है, ये वाला क्वेश्चन, चलो इसे सॉल्व करो। What is the magnetic field at the point O, यहाँ पे कितनी मैग्नेटिक फील्ड होगी ये पूछा है। See there are three, three parts, take this as a one part, two part and this as a third part, ठीक है। ये स्ट्रेट वायर है, ओ पे कितनी मैग्नेटिक फील्ड ये प्रोड्यूस करेगा। ये सेमी सर्कुलर वायर है, ओ पे कितनी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा। और ये सेमी इन्फाइनाइट वायर है, तो ओ पे मैग्नेटिक फील्ड कितनी प्रोड्यूस करेगा। डायरेक्शन के साथ देखो तो डायरेक्शन भी क्लियर हो जाएँगे, डायरेक्शन का डर नहीं लगेगा, ठीक है। तो एक लर्निंग कर्व भी कंप्लीट हो जाएगा जहाँ पे तुम्हें डायरेक्शन भी आसानी से पता चल जाता होगा। करो सॉल्व करो बच्चों, तीन पार्ट है। हम्म, अपूर्वा प्रेजेंट होते, ओके।
हाँ सर ऑप्शन
वाह, गुड, ब्यूटीफुल। चलो <clears throat> दो तीन आंसर हाजिर हो गए हैं। हाँ, और कोई बोल रहा था, कौन है बताओ? साक्षी का भी कौन सा आ रहा है बेटा? बी। हम्म, हाँ चलो देख लेते हैं, कंफ्यूजन भी निकल जाएगा। फिर भी रहा तो मुझे पूछना फिर, ठीक है? अरे कम ऑन बॉय, सो गए क्या? लड़के ऐसे ही आगे चले जाएँगे, पीछे सिर्फ देखते रह जाओगे तुम लोग।
ऑप्शन।
गुड। क्या देखने को मिला हमें यहाँ पे? तीन वायर से ना, एक्चुअली एक वायर है उसके हम तीन पार्ट कर रहे हैं हमारे कन्वीनियंट के लिए, ठीक है। ये फर्स्ट पार्ट, ये कर्व्ड पार्ट को सेकंड ले लेते हैं और ये थर्ड पार्ट, ठीक है। सो नेट मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे हम लिखेंगे B one plus B two plus B three, ठीक है। So B one because of this wire, this is semi infinite wire, ठीक है, ऊपर भी कंटिन्यू है, यहाँ पे भी ये कंटिन्यू है, ओके। सेमी इन्फाइनाइट वायर के एक एंड पे ये है एट अ डिस्टेंस ए, तो मैग्नेटिक फील्ड कितना लिखेंगे बेटा? Mu naught I upon four pi A, ठीक है। हाँ, बी टू को कितना लिखेंगे? सर्कल के लिए होता है म्यू नॉट आई अपॉन, हाँ फोर होता है, इसके लिए एट हो जाएगा। So mu naught I divided by eight A होगा, पाई नहीं आएगा, सर-, सर्कल के इसमें पाई नहीं आता है, ठीक। तीसरा ये भी सेम होगा, ये और ये फर्स्ट और थर्ड, हम्म, तो mu naught I divided by four pi A, ठीक है। डायरेक्शन वाइज देखोगे, थंब नीचे है, थंब नीचे है, ठीक है। Take your thumb in this direction, move your finger in this directions, see the thumb should come outward in positive z direction, so it should be plus k cap. Curl your fingers in the direction of current, see the thumb, thumb is coming also in the positive k cap direction. यहाँ पे देखो, move your fingers in the dire-, move your thumb, not finger, straight wire के लिए thumb को direction में current, fingers along the direction of O, open face of form is also in the positive k cap. So तीनों को हम ऐड कर देंगे, ठीक है। तीनों में क्या कॉमन है वो देखो, और इसे कॉमन ले लेंगे, mu naught I divided by four A common है, अंदर बचेगा वन बाय, कितना बचेगा अंदर, आ, पाई यहाँ पे आ गया, plus one by two plus one by pi यहाँ पे आ गया, ठीक है। सो ये two by pi plus one by two, it is coming out to be option D, mu naught I upon four pi A, two plus pi by two, ठीक है। आया बच्चे समझ में? चेक करना, option D coming out to be correct answer. और एक क्वेश्चन करते हैं, ठीक है, एक होमवर्क के लिए रखा जाए, ठीक है। एक क्वेश्चन है, this is, this question will be for homework, ठीक है। इस क्वेश्चन को मैं थोड़ा एक्सप्लेन करूँ ताकि तुम लोग इसे अच्छे से देख पाओ, ठीक है। एक्सिस को मैं थोड़ा और शार्प बना देता हूँ, तो कौन सी एक्सिस है और कौन सी वायर है वो ठीक से पता चले हमें। एक्सिस है, वायर्स को हम दिखाएंगे, ये वायर, ये एक वायर और ये एक वायर, ठीक है। So these are the three wires बच्चों। इसके डायरेक्शन ऑफ करंट अपवर्ड ही ना, हाँ, इस डायरेक्शन में करंट है और ये इस डायरेक्शन में।
So there are three wires as you can see one two actually four wire there are four wires ठीक है? एक सेमी सर्कुलर वायर है, एक स्ट्रेट वायर है, एक स्ट्रेट वायर है। हमें मैग्नेटिक फ़ील्ड पूछी है यहाँ पे ओ पे। मैग्नेटिक फ़ील्ड एट ओ कितनी होगी, वो फाइंड आउट करना है तुम्हें। इसको देखोगे, इसका डायरेक्शन देखोगे, इसका डायरेक्शन देखोगे, इसका डायरेक्शन इसका डायरेक्शन देखोगे मैग्नीट्यूड वाइज देखोगे आई जे के करके ऐड कर देना। इधर चेक कौन सा ऑप्शन सही आता है। Okay so this is it for today's lecture.